Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों वाराणसी के अंदर जो gyanvapi masjid है उसको लेकर बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। जब से इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई स्टार्ट हुई है तब से आप देख रहे होंगे कभी वाराणसी कोर्ट का कोई फैसला आ जाता है, कभी इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला आता है, कभी Supreme Court का फैसला आ जाता है। तो ये सारी चीजें लगातार चल रही हैं। देखिए gyanvapi masjid जो है, अगर आप इस मैप के अंदर देख सको, समझ सको, आपको पता होगा वाराणसी के अंदर ये जो काशी विश्वनाथ टेम्पल है, और आपको ये भी पता होगा कि रिसेंटली एक कॉरिडोर बनाया गया था विश्वनाथ धाम कॉरिडोर, तो उसी के जस्ट बगल में ये काशी विश्वनाथ टेम्पल के जस्ट इसकी जो बाउंड्री सटती है उसी के यहां पर आप देख सकते हो ये है gyanvapi masjid, जिसको लेकर हिंदू पिटिशंस की तरफ से हिंदू जो डिवोटीज है उनको कहना है कि ये पहले मंदिर था, लेकिन यहां पर जो मुस्लिम साइड है उनका कुछ और कहना है। यहां पर हिंदू साइड का कहना है कि इसको तोड़कर औरंगजेब ने ये मस्जिद बनवाया था, तो इस पर जो वर्शिप करने का हक है, पूजा करने का हक है, उनको मिलना चाहिए। खैर जो भी है मैं आपको डिटेल से वीडियो के अंदर बताऊंगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, जो पूरी टाइमलाइन है वो आपको समझाऊंगा ताकि सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो जाए, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न आए हैं। अभी लेटेस्ट क्या हुआ है कि वाराणसी की एक कोर्ट ने कहा था कि इस मस्जिद का सर्वे किया जाएगा, लेकिन अचानक से Supreme Court ने इसका सर्वे रोक दिया है। ये खबर आप यहां पर देख सकते हो, Supreme Court orders ASI, that is Archaeological Survey of India, to stop survey of mosque site till 5 PM on July 26। तो चलिए इसके बारे में डिटेल से समझते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारे तीन लाइव बैच स्टार्ट किए गए हैं, प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच, कोई भी आप लेना चाहते हैं तो इसका आखिरी डेट है लेने का 31 जुलाई। ऑल्दो मैं आपको बता दूं अभी अभी जस्ट ये क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, तो जल्दी से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। इसके अंदर आपको पर्सनल मेंटर भी दिया जाता है ताकि कोई भी दिक्कत हो तो आप उनसे रिजॉल्व कर पाएंगे। और इसके साथ साथ अगर आप ऑप्शनल का कोई बैच लेना चाहते हैं तो कल तक यहां पर आपके पास सेल का मौका है, वो आप उठा सकते हो। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए Supreme Court ने कल जो है मंडे को एक ऑर्डर पास किया, और ये ऑर्डर क्या था? ऑर्डर ये था कि वाराणसी के कोर्ट ने जो फ्राइडे को ऑर्डर दिया था, देखो वाराणसी की कोर्ट ने तीन दिन पहले फ्राइडे को यह ऑर्डर दिया था कि जो gyanvapi masjid है उसका सर्वे किया जाएगा।
वीडियोग्राफी के थ्रू, मतलब अलग-अलग चीजों के माध्यम से, एक्सकवेशन के माध्यम से जो भी कुछ करना है यहां पर फाइंड आउट करने की कोशिश की जाएगी कि आखिरकार उस मस्जिद के अंदर है क्या, क्या उसमें पहले टेम्पल था, क्या-क्या चीजें निकलती हैं, उसको लेकर सर्वे के लिए बोला गया था। लेकिन Supreme Court ने मंडे को ये जो सर्वे है वो रोक दिया। ऑल्दो मंडे से ही ये पूरा सर्वे स्टार्ट होना था, लेकिन आप देख सकते हो जो चीफ जस्टिस की बेंच है, डीवाई चंद्रचूड़ जी की जो बेंच है, उन्होंने कहा कि ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई तक शाम पांच बजे तक इसमें कोई भी सर्वे नहीं किया जाएगा। और Supreme Court ने ऐसा क्यों किया? Supreme Court ने बेसिकली जो मुस्लिम पक्ष है उनको मौका दिया है कि आप ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई तक इलाहाबाद हाई कोर्ट जा सकते हैं और इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो भी फैसला आएगा उसके बाद हम चीजें देखेंगे। तो कल तक समय है मुस्लिम पक्ष के पास, एंड I am sure कि मुस्लिम पक्ष जो है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट जाएगा और उसके ऊपर स्टे लेने की कोशिश करेगा। खैर मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा मामला है, ये देखिए सेवनटीन्थ सेंचुरी जो पुराना ये जो मॉस्क है औरंगजेब के द्वारा बनाया गया था। और जैसा कि मैंने बोला, हिंदू पक्ष का कहना है कि जो ओरिजिनल काशी विश्वनाथ टेम्पल है उसको डिस्ट्रॉय करके औरंगजेब ने ये मॉस्क बनाया था। लेकिन क्या हुआ कि अभी 20-30 सालों से इसका जो पूरा मामला है वो ठंडे बस्ते में चला गया था। अभी रिसेंटली यहां पर क्या हुआ था कि पांच हिंदू महिलाएं, उन्होंने पिटीशन डाला था कोर्ट के अंदर और ये कहा कि हम जो आउटर वॉल है, जो, जो, जो मस्जिद का आउटर वॉल है, वहां पर जो मां श्री श्रृंगार गौरी की पूजा करना हम चाहते हैं, ठीक है। और इसी को लेकर तब से पूरा मामला लगातार चल रहा है। कभी मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट जाता है, कभी Supreme Court चला जाता है, कभी वाराणसी के कोर्ट में रहता है। तो ये समझ नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। डोंट वरी। देखिए क्वेश्चन अब सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि वाराणसी हाई कोर्ट ने क्या कहा था। देखो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को वाराणसी हाई कोर्ट ने scientific investigation, scientific survey, excavation इसका ऑर्डर दिया था। और देखिए जो वाराणसी कोर्ट के जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं अजय कृष्ण विश्वेश, उन्होंने ASI को यह ऑर्डर दिया, Archaeological Survey of India को। ये जो तीन डोम आप देख रहे हो ना, ये जो मस्जिद का ये जो ती-, तीन डोम देख रहे हो, उसके जस्ट नीचे क्या है बेसिकली, क्या वहां पर अलग-अलग चीजें प्राप्त होती हैं, वहां पर ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे, इसका यहां पर ऑर्डर पास किया गया कि तीनों डोम के नीचे एग्जैक्टली क्या चीजें निकल कर आती हैं। अगर एक्सकवेशन की जरूरत पड़ती है तो आप एक्सकवेशन करिए, जो भी है वहां से फाइंड आउट करने की कोशिश करिए, साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन करिए कि एग्जैक्टली क्या ये पहले मंदिर था कि नहीं था। ये बेसिकली ऑर्डर पास किया गया वाराणसी के कोर्ट के द्वारा ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को। लेकिन इसमें एक और चीज मैं आपको बताता हूं, ये जो आप देख रहे हो gyanvapi मस्जिद जो है, उसके अंदर अगर आप देखोगे ना तो यहां पर एक और चीज को लेकर कंट्रोवर्सी है। ये आप स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, देखिए यहां पर क्या है कि जो मुस्लिम पक्ष है उनका कहना है कि ये फाउंटेन है, लेकिन जो हिंदू पक्ष है उनका कहना है कि नहीं ये शिवलिंग है। तो बेसिकली जो वुजू खाना है, मतलब किसी भी मस्जिद में क्या होता है, एक जगह होता है अलग से सेपरेट जहां पर जो मुस्लिम जो प्रेयर करने जाते हैं तो वो अपने हाथ मुंह धोना वगैरह होता है, तो वो सारी चीजें वुजू खाना में किया जाता है। तो वहीं पर ये स्ट्रक्चर मौजूद है। हिंदू पक्ष का कहना है कि ये शिवलिंग है, मुस्लिम पक्ष का कहना है कि नहीं ये सिर्फ एक फाउंटेन है। तो क्या हुआ था कि पिछले साल Supreme Court के ऑर्डर पर ये वाला जो एरिया है ना, वुजू खाना के अंदर ये वाला जो एरिया है, स्ट्रक्चर है, उसको कवर कर दिया गया था। बोला गया, Supreme Court ने ये कह दिया गया कि इसके साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। तो ये जो पूरा सर्वे का ऑर्डर दिया गया था वाराणसी कोर्ट के द्वारा कि मस्जिद का पूरा सर्वे किया जाएगा, लेकिन ये जो वुजू खाना के अंदर ये जो स्ट्रक्चर है उसको कोई भी छेड़छाड़ नहीं की जाएगी, ये ऐसा बोला गया। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि जो पूरा सर्वे की वीडियोग्राफी है, जो भी कुछ करना है, उसका रिपोर्ट फोर्थ ऑफ अगस्त के पहले पहले सबमिट करना पड़ेगा। ये वाराणसी कोर्ट ने ASI को, Archaeological Survey of India को ऑर्डर जारी कर दिया, ठीक है। लेकिन जैसा कि मैंने बोला, Supreme Court ने कल ही इसको यहां पर एक बार के लिए रोक दिया है, ठीक है। अब क्वेश्चन यह है कि ये पूरी कंट्रोवर्सी का इतिहास क्या है, चलता क्या रहा है, प्रॉब्लम क्या हो रही है, वो सारी चीजें मैं आपको टाइमलाइन के हिसाब से बताता हूं। देखो, ये जो gyanvapi masjid है ना, इसके ऊपर सबसे पहली बार जो पिटीशन फाइल किया गया था कोर्ट के अंदर, वो किया गया था 1991 में। उस समय क्या है कि जो स्वयंभू ज्योतिर्लिंग भगवान विश्वेश्वर, उन्होंने वाराणसी की कोर्ट में ये पहला पिटीशन फाइल किया। और पिटीशनर का क्या कहना था इसमें, उनका यह कहना था कि जो gyanvapi कॉम्प्लेक्स है उसके अंदर उन्हें पूजा करने का हक मिलना चाहिए। बेसिकली तीन डिमांड थी हिंदू साइड की। तीन डिमांड क्या थी? सबसे पहला तो यही था कि जो पूरा gyanvapi कॉम्प्लेक्स है उसको काशी विश्वनाथ टेम्पल का ही एरिया डिक्लेयर कर देना चाहिए, ठीक है। उनका ऐसा कहना है कि ये पहले काशी विश्वनाथ कॉम्प्लेक्स के अंदर ही आता था, लेकिन उसको तोड़कर जानबूझकर मॉस्क में कन्वर्ट किया गया। फिर दूसरा ये बोला गया, मतलब जो तीन डिमांड थी, एक तो ये था कि उसको काशी टेम्पल का ही पार्ट बना देना चाहिए। फिर दूसरा ये बोला गया कि जो कॉम्प्लेक्स में मुस्लिम्स रह रहे हैं उस पर्टिकुलर एरिया में, उनको वहां से वो हटा देना चाहिए। और तीसरा ये बोला गया कि मस्जिद को तोड़ देना चाहिए। तीन, इन तीन चीजों को लेकर पिटीशन फाइल की गई थी। लेकिन 1998 में जो मुस्लिम पक्ष की तरफ से, देखो क्या होता है ना कि जो मस्जिद की पूरी देखभाल है gyanvapi masjid की, वो इस कमेटी के द्वारा की जाती है, अंजुमान इंतजामिया मस्जिद कमेटी। उन्होंने यहां पर जो केस है वो इलाहाबाद हाईकोर्ट में फाइल कर दिया, कहा कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। खैर एक्चुअली क्या है ना कि ये सारी चीजों को देखते हुए यहां पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने रोक लगा दी थी और इलाहाबाद ने हाई कोर्ट ने कहा था कि नहीं, इसके ऊपर अभी कुछ नहीं हो सकता, और इसीलिए लगभग 22 साल तक ये पूरा मामला ठंडा पड़ गया। फाइनली क्या होता है, वापस ये मामला सामने आता है 2019 में। फाइनली देखो 22 साल तक उसके लिए रोक दिया गया था, अब 2019 से वापस पिटीशन डाला जाता है और यह कहा जाता है कि उस पूरे एरिया का gyanvapi masjid का सर्वे होना चाहिए। लेकिन मुस्लिम पक्ष अगेन इसको अपोज करता है। लेकिन फाइनली मैं आपको बता दूं, 2022 में वाराणसी कोर्ट ने पांच हिंदू महिलाओं की पिटीशंस को एक्सेप्ट कर लिया। देखो, मैंने आपको बताया था ना स्टार्टिंग में, जो पांच हिंदू महिलाएं हैं उन्होंने कहा कि मस्जिद की जो आउटर वॉल है वहां पर उनको मां श्रृंगार गौरी की पूजा करने का हक मिलना चाहिए। तो वाराणसी कोर्ट ने ये जो एक्सेप्ट किया ना 2022 में ये जो पिटीशन, तब से लेकर ये पूरा मामला लगातार चलते आ रहा है और हर महीने दो महीने बाद आपको इससे रिलेटेड खबर देखने को मिलती है। अब देखिए क्या होता है, वाराणसी के कोर्ट ने ये जो पिटीशन एक्सेप्ट किया उसमें कोर्ट ने यह कह दिया कि हम इसको लेकर एक इंस्पेक्शन करना चाहते हैं साइट का, और साइट इंस्पेक्शन करने के लिए उन्होंने अपॉइंट कर दिया एडवोकेट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा को और कहा कि इस पूरे साइट का आप इंस्पेक्शन करिए। और हिंदू साइड ने यह क्लेम किया कि इंस्पेक्शन करते समय वहां पर शिवलिंग हुआ है, जो मैंने आपको दिखाया था ना ये फोटो वुजू खाना के अंदर, जिसमें मुस्लिम पक्ष कह रहा है कि ये फाउंटेन है लेकिन हिंदू पक्ष कह रहा है कि नहीं ये शिवलिंग है। तो बेसिकली क्या होता है कि यहां पर सर्वे करते समय हिंदू पक्ष का कहना था कि देखिए वहां पर एक शिवलिंग निकला है। खैर, ये जो इंस्पेक्शन किया गया उसका जो रिपोर्ट सबमिट किया गया था, अब इस रिपोर्ट में क्या था देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट है। रिपोर्ट में यह कहा गया मई 2022 में, पिछले साल की मैं बात कर रहा हूं, कि वहां पर ओल्ड टेम्पल के जो पुराने मंदिर के जो डेब्रीज हैं, टूटे फूटे वहां पर जो मूर्तियां रखी हैं, वो सारी चीजें पाई गई हैं। उनकी जो दीवार है आउटर साइड में, वहां पर कुछ मूर्तियां देखने को मिलती हैं जो हिंदू मोटिव्स हैं, जैसे बेल हो गया, कलश हो गया, फ्लावर हो गया, वो सारी चीजें वहां पर देखने को मिलती हैं। ऐसा रिपोर्ट में लिखा गया, जो इंस्पेक्शन किया गया था ऐसा उसमें लिखा गया। लेकिन दूसरी तरफ जो मुस्लिम पक्ष था वो काफी ज्यादा भड़क गया इस चीज को लेकर कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। देखिए यहां पर आपको पता होगा कि हमारे देश में एक कानून है, that is places of worship act 1991। इसको थोड़ा सा मैं आपको बताता हूं। देखिए 1991 में आपको अगर याद हो नाइंटीज़ का जो समय चल रहा था, राम जन्मभूमि का जो पूरा यात्रा निकल रही थी, फिर जो बाबरी मस्जिद वाला पूरा केस हुआ उसको तोड़ा गया, तो उसकी वजह से लेकर जो नरसिम्हा राव की सरकार थी सेंटर में, वो एक, एक यहां पर एक्ट लेकर आ गए, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट। और इस एक्ट के तहत यह बोला गया कि देश के आजादी के बाद से, मतलब जब देश आजाद हुआ तो उस समय जो भी स्ट्रक्चर को टेम्पल बोला जाता था वो टेम्पल रहेगा, और जिस भी स्ट्रक्चर को जो मॉस्क है, मस्जिद बोला जाता था, वो मस्जिद ही रहेगा। ऐसा यहां पर इस एक्ट के अंदर बोल दिया गया और कहा कि कोई भी पिटीशन एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा एक्सेप्ट जो राम जन्मभूमि वाला मामला चल रहा था अयोध्या में, जो बाबरी मस्जिद वाला केस था उसको छोड़कर देश भर में जितने भी स्ट्रक्चर हैं जैसे थे उनको वैसे ही रखा जाएगा, उसको लेकर कोर्ट में कोई भी केस फाइल नहीं किया जा सकता। तो ये एक्ट एक्चुअली लाया गया था 1991 में। तो मुस्लिम पक्ष ने यह कहा कि देखिए ये एक्ट ऑलरेडी हमारे देश के अंदर है, तो कैसे जो कोर्ट है वो gyanvapi masjid का केस एक्सेप्ट कर सकती है, मुस्लिम पक्ष का यह कहना था। और इसी को लेकर पूरा मामला अगेन आगे बढ़ गया। यहां पर वाराणसी कोर्ट ने कहा कि नहीं देखिए वो जो एक्ट है वो gyanvapi masjid पर लागू नहीं होता। वाराणसी कोर्ट ने यह कह दिया कि ये gyanvapi masjid पर लागू नहीं होता। और इसी को लेकर जो कमेटी है, जो मुस्लिम पक्ष की जो कमेटी है, वो वो चली गई इलाहाबाद हाई कोर्ट में वाराणसी कोर्ट के खिलाफ। और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी एक्चुअली वाराणसी कोर्ट को ही सही ठहरा दिया। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया कि हाँ वाराणसी कोर्ट सही है, यहां पर जो पिटीशन फाइल किया गया है, जो एक्सेप्ट किया गया है वाराणसी कोर्ट का, वो सही है और इसका जो भी सर्वे हो रहा है, जो भी कुछ हो रहा है, वो चलने दो। लेकिन इसी बीच क्या होता है कि यहां पर जो मैंने आपको बताया था ना, बीच में जो मामला सामने आया कि जो जो हिंदू पक्ष कहने लगा कि जो शिवलिंग वहां पर पाया गया है, तो मुस्लिम पक्ष उसको लेकर Supreme Court भी चला गया था कि देखिए हिंदू पक्ष का कहना है कि वो शिवलिंग है, जबकि हमारा मानना है कि ये फाउंटेन है। तो Supreme Court ने उस समय ऑर्डर दे दिया था कि देखिए उसके साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। और इसीलिए जो अभी रिसेंटली जो सर्वे कराने का ऑर्डर पास किया गया था वाराणसी कोर्ट ने, उन्होंने Supreme Court की वजह से कहा कि ये शिवलिंग वाला जो एरिया है, जो जो मतलब कि जो जो स्ट्रक्चर है वहां पर, उसके उसको लेकर कोई भी सर्वे नहीं होगा, उसको प्रोटेक्टेड रहने दिया जाएगा। ठीक है, खैर जो भी है, यहां पर ये सारी चीजें जो हो रही थी ना, अब फाइनली जाकर जो मैंने आपको बताया ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को वाराणसी कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया कि फोर्थ ऑफ अगस्त तक हमें रिपोर्ट चाहिए और इसका प्रॉपर सर्वे होना चाहिए वीडियोग्राफी के माध्यम से। ठीक है, लेकिन जैसा कि आपने देखा कल ही Supreme Court का ऑर्डर आता है और Supreme Court कहती है कि नहीं, अब इसको यहां पर रोक दो, अभी मुस्लिम पक्ष अगर इलाहाबाद हाई कोर्ट जाएगा, पिटीशन डालेगा, तो अगेन हमें देखना होगा। तो आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है। ठीक है, कभी Supreme Court, कभी इलाहाबाद हाई कोर्ट, लेकिन एक प्रॉपर टाइमलाइन के हिसाब से मैंने आपको एक एक करके बता दिया कि एग्जैक्टली अभी तक चीजें क्या हुई हैं। तो देखना होगा फाइनली कि क्या मुस्लिम पक्ष इलाहाबाद हाई कोर्ट जाता है नहीं जाता है, I am sure वो जाएगा, और इलाहाबाद हाई कोर्ट का क्या फैसला आता है। तो अब आपको जो भी development होगा वो चीजें आपको क्रिस्टल क्लियर समझ में आने लग जाएंगी। तो ये सब कुछ हुआ था अभी तक। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि हमारे फंडामेंटल राइट्स में जो राइट ऑफ प्रॉपर्टी था उसको रिमूव कर दिया गया था, तो किसके रूल के दौरान ये रिमूव किया था गया था, आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ next time, till then thank you very much, see you soon.
Study iq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।